मैं समय हूँ। मेरा जन्म सृष्टि के शुरुआत के साथ हुआ था। मैं भूत में भी था, वर्तमान में भी हूँ और भविष्य में रहूँगा। ये लाइनें आपने ज़रूर सुनी होंगी। दोस्तों, आइए आज सृष्टि की शुरुआत की बात करें। यह ब्रह्मांड, ये ये पृथ्वी, मंगल, बुध, सूरज, चंद्रमा, पृथ्वी, पहाड़, नदियाँ, ये कैसे बनी, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई और ये सृष्टि की जो शुरुआत है वो कब से हुई, इसके बारे में बहुत ही रोचक जानकारी हम लेकर आए हैं आपके सामने। एक क्रमबद्ध तरीके से इसमें हम सीखेंगे कि यूनिवर्स कैसे जो है बना, उसके बारे में क्या-क्या अलग-अलग सिद्धांत दिए गए, क्या-क्या थ्योरीज हैं, और ये जो आज गैलेक्सीज देख रहे हैं, ये जो आज अलग-अलग planets देख रहे हैं, तारे देख रहे हैं, और जितने भी खगोलीय पिंड हैं, ये जो जितने अलग-अलग चीजें देखने को चमकीले मिल रहे हैं आसमान में, वो कैसे बने, इसकी कहानी। दोस्तों, यह जो है हमेशा से मानव मस्तिष्क के लिए एक कौतूहल का विषय रहा है कि भाई ये दुनिया कैसे बनी, ये चाँद, सितारे, सूरज कैसे बने, मैं कौन हूं, मैं कहां से आया हूं। ये सवाल जो है सबसे पुराना सवाल है। अलग-अलग धर्मों में, शास्त्रों में, अलग-अलग जगह यह सवाल हमेशा मानव मस्तिष्क को झकझोरता रहा है। इसके लिए हर धर्म में अलग-अलग सिद्धांत दिए गए, अलग-अलग विज्ञान जो है अलग से अलग-अलग सिद्धांत देते रहे और वक्त के साथ यह इवॉल्व होता चला गया। एक वक्त था जब यह माना जाता था कि ये जो ये जो पूरा यूनिवर्स है, ब्रह्मांड है, जो कॉस्मोस है, उसका जो केंद्र है वह पृथ्वी है और यह सारे जो है ये चक्कर लगा रहे हैं पृथ्वी के चारों तरफ। लेकिन धीरे-धीरे वो, वो वक्त था 140 एडी, 140 एडी में जब टॉलमी ने ये कहा था कि भाई ये पृथ्वी जो है वो केंद्र है इस यूनिवर्स का और बाकी जो ब्रह्मांड के जो बाकी जो आ, जैसे सूरज है वो इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। इस अप्रोच को कहा जाता था जियोसेंट्रिक अप्रोच, भूकेंद्रित, भूकेंद्रित अवधारणा कहा जाता था इसको। और धीरे-धीरे करके जो है एक समय ऐसा आया जब करीब 1543 में, 1543 में जो है ये बताया जाने लगा कि नहीं नहीं, ये जो हजारों साल तक हम मानते रहे दरअसल वो हमारी मूर्खता थी, हम वो समझ ही नहीं पाए थे कि पृथ्वी जो है वो केंद्र नहीं है। तो जो इजिप्टियन और ग्रीक एस्ट्रोनॉमर थे दोस्तों, क्लॉडियस टॉलमी, इन्होंने कहा था कि भाई जो है पृथ्वी केंद्र पर है। इस अप्रोच को क्या कहते हैं, यह ध्यान रखेंगे, इस अप्रोच को कहते हैं जियोसेंट्रिक अप्रोच। जियो का मतलब होता है पृथ्वी, earth. और सेंट्रिक का मतलब कि भाई जियो सेंटर में है, earth सेंटर में है और बाकी चीजें इसके अराउंड रिवॉल्व कर रही हैं। लेकिन कुछ हजारों साल तक लोग ऐसा ही मानते रहे और फिर निकोलस कॉपरनिकस, निकोलस कॉपरनिकस ने 1543 में एक नई अवधारणा दी जिसमें उन्होंने हमें बताया कि भाई नहीं नहीं, आप जो आज तक पढ़ते आए हैं, आज तक जो जानते आए हैं वो बिल्कुल गलत है, बल्कि सही क्या है, सही ये है कि sun हमारे सेंटर में है और बाकी जो है planets उसके चारों ओर घूम रहे हैं। इस कॉन्सेप्ट को दोस्तों कहा गया हेलियोस, हेल, हेलियोसेंट्रिक कॉन्सेप्ट, यानी जो है sun सेंट्रिक कॉन्सेप्ट था, ये sun सेंटर्ड कॉन्सेप्ट था, यानी सूर्य केंद्रित अवधारणा थी दोस्तों। तो I guess ये हमें समझ में आ गया होगा कि जो शुरुआत में किस तरह से हुआ, और जैसे ही दोस्तों निकोलस कॉपरनिकस ने ये खोज की, इससे जो है पूरा पैराडाइम शिफ्ट हुआ जो है खगोल शास्त्र में। तो उस वक्त से क्या हुआ कि एक नए तरीके से सोचना शुरू किया लोगों ने। हालाँकि कहा यह भी जाता है कि करीब इससे हजार साल पहले आर्यभट्ट ने जो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में जो बताया, उनका जो कैलकुलेशंस था वो कहीं ना कहीं जियो ये हेलियोसेंट्रिक अप्रोच पे, यानी सूर्य केंद्रित अवधारणा पे जो है वो बेस्ड था दोस्तों। आर्यभट्ट का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। तो अब बात करते हैं कि इसके बाद जो है क्या है, 1805 में जो ब्रिटिश एस्ट्रोनॉमर विलियम हर्शल थे, उन्होंने जो है, उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले एक अध्ययन किया बाइनोकुलर्स की मदद से, और इन्होंने कहा कि दोस्तों अपना जो, जो ये सौर परिवार है यह तो galaxy का एक छोटा सा अंश भर है या उसका एक फ्रैक्शन है। देखिए जिस सूरज की हम आराधना करते हैं और उसको मानते हैं कि भगवान है क्योंकि उस, वो इतना बड़ा है, इतना विशाल है, उस वह सूरज अगर आप देखेंगे तो एक्चुअली वो एक टुच्चा सा क्षुद्र सा एक तारा है पूरे यूनिवर्स के कॉन्सेप्ट में अगर हम देखें तो। दोस्त उसके बाद हबल का नाम आपने सुना होगा, एडविन पी हबल 1925 में इन्होंने ये बताया कि जो अपना Observable Universe है, जो दृश्य पथ में आने वाला यूनिवर्स है, उसका जो डायमीटर है दोस्तों वो है 250 मिलियन लाइट ईयर्स, 250 मिलियन लाइट ईयर्स। तो एक चीज तो मैंने एक टर्म यूज किया Observable Universe, मैं उसको फटाफट से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं कि देखिए जो यूनिवर्स है वो सिर्फ उतना ही नहीं है जितना दिखाई पड़ता है। अगर मैं बात करूं ये यूनिवर्स की, तो दोस्त ये जो यूनिवर्स है वो ऑब्जर्वेबल है, जितना हम देख पा रहे हैं, जितना जो ह्यूमन है वो जितना अभी तक देख पाए हैं वो है Observable Universe, और जो हम नहीं देख पा रहे हैं वो है नॉन Observable Universe. जल्दी से हम इसको समझ लेते हैं कि भाई ये क्या है ऑब्जर्वेबल नॉन ऑब्जर्वेबल। फटाफट से अगर हम ये देखें कि दोस्तों अगर मान लीजिए एक टावर है, एक बड़ा सा टावर है, और इस टावर पे हमने एक जगह बना दी और इस पे आप आप खड़े हो गए, है ना, और आपने जो है यहाँ पे आपने जो है इस टावर पे, आपने इस टावर पे से देखा, पृथ्वी को देखा, तो एक बड़ा हिस्सा आपको दिखाई पड़ेगा, का-, काफी ऊँचा टावर है, लेकिन जहाँ एक बड़ा हिस्सा ऐसा भी होगा जो आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। तो क्या आ, क्या आप ये कहेंगे कि नहीं इतना ही है यूनिवर्स? नहीं, जहाँ तक आप देख पा रहे हैं वहाँ तक तो है ही, लेकिन जो आप नहीं देख पा रहे हैं उसकी भी होने की संभावना है। ठीक उसी तरह से जो यूनिवर्स जितना नहीं देख पा रहे हैं वो नॉन ऑब्जर्वेबल है, जिसको हम नहीं देख पा रहे हैं। तो इन्होंने क्या कहा, हबल ने ये कहा कि भाई जो Observable Universe है उसका टू जो डायमीटर है दोस्त वो है 250 मिलियन लाइट ईयर्स। अब जल्दी से एक चीज और यहाँ पे टर्म यूज हो गया, लाइट ईयर। लाइट ईयर का क्या मतलब है? देखो आपको पता ही है कि जो खगोल शास्त्र में या जब हम एस्ट्रोनॉमी में ये देखते हैं कि जो दूरियाँ होती हैं वो काफी अनंत हैं, बहुत बड़ी है। तो इसमें किलोमीटर्स मीटर्स में तो हम नाप नहीं सकते दोस्तों, तो इसलिए जो है हम नापते हैं उसको लाइट ईयर्स में। लाइट ईयर क्या है दोस्तों? ये मान लीजिए पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। अगर मान लीजिए या ये मान लीजिए कि अगर यहाँ से हमने लाइट छोड़ा और एक साल तक अपने स्पीड से जाके एक साल में जहाँ तक की दूरी इसने तय की और मान लीजिए ये पॉइंट बी पे पहुँची, तो ये जो है ये डिस्टेंस क्या कहलाएगा, वन लाइट ईयर कहलाएगा। अब इससे आप कल्पना करिए, अब इससे आप कल्पना करिए कि ये जो है ढाई मिलियन लाइट ईयर्स जो है वो हमारे ढाई सौ मिलियन, माफ कीजिएगा 250 मिलियन जो है वो हमारे Observable Universe का डायमीटर है। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना विशाल है और कितना बड़ा है ये। अब हम इतना हमें अभी तक तीन चीज याद आया होगा कि जो 140 ईस्वी में क्या हुआ, 140 में टॉलमी ने जियोसेंट्रिक अप्रोच दिया, फिर आगे चल के 1543 में हेलियोसेंट्रिक अप्रोच दिया कॉपरनिकस ने, फिर जो है विलियम हर्शल ने ये बताया कि जो हमारा सौर परिवार है वो एक अंश मात्र है galaxy का, है ना। जो हमारा galaxy है वो एक्चुअली जो है सौरमंडल जो है आकाशगंगा का क्या है, एक अंश मात्र है। फिर हमने आगे देखा कि 1925 में हबल ने कहा कि भाई जो Observable Universe है उसका जो डायमीटर है वो है 250 million light years. I hope यहाँ तक आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब जल्दी से हम आगे बढ़े कि जो थ्योरीज हैं ब्रह्मांड की उत्पत्ति को लेकर जो है थ्योरीज बहुत सारे दिए गए हैं, बहुत सारे सिद्धांत दिए गए हैं, जिसमें देखिए अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग सिद्धांत है। किसी में यह कहा गया है कि ये जो ब्रह्मांड है वो विष्णु के कल्पना में है, है ना। कहीं पे यह कहा गया कि ब्रह्मांड एक्चुअली है ही नहीं, ये सब इल्यूजन है। अलग-अलग धारणाएँ हैं, लेकिन हम अभी उन धारणाओं की बात नहीं करेंगे, हम उस धारणाओं की बात करेंगे जो हमारे साइंस के हिसाब से जो है। उसमें से एक आपने जरूर सुना होगा बिग बैंग सिद्धांत, इसको महाविस्फोट का सिद्धांत भी कहते हैं। दूसरा आपने सुना, सुना होगा साम्यावस्था सिद्धांत यानी स्टीडी स्टेट थ्योरी, है ना, यानी और तीसरा है पल्सेटिंग यूनिवर्स थ्योरी यानी दोलन सिद्धांत। एक एक लाइन तीनों के बारे में सुन लेते हैं और फिर हम डिटेल में बिग बैंग थ्योरी के बारे में जानेंगे। दोस्तों बिग बैंग थ्योरी जो है it is most accepted theory. ये जो है मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है अभी तक, जो सबसे ज्यादा इसको जो है प्रमाणिक माना गया है, ज्यादा लोग इसको मानते हैं ना। याद क्या रखना है इसमें, याद रखना है कि जॉर्ज लेमेंतेयर ने ये जो है बिग बैंग सिद्धांत दिया। किसने दिया? जॉर्ज लेमेंतेयर ने दिया। तो इसके अनुसार कि एक जितना, जितना पूरा यूनिवर्स है, असंख्य galaxy और असंख्य तारों का जो समूह है, उसमें जितनी मैटर और एनर्जी थी, कभी एक जगह डेंस एक पॉइंट पे थी, इसमें एक विस्फोट हुआ और पूरा दुनिया बना, पूरा मतलब ब्रह्मांड बना। यह कहना है बिग बैंग थ्योरी का। जो स्टीडी स्टेट थ्योरी है, एक सेंटेंस में अगर हम समझ लें तो दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं कि स्टीडी स्टेट थ्योरी जो है इसको इतना इतना प्रमाणिक नहीं है और, इस, और इसको जो है बहुत हद तक गलत साबित कर दिया गया है। इसमें यह कहा गया है कि जैसे इसमें कहा गया कि 13.8 बिलियन ईयर्स पहले जो है ये महाविस्फोट हुआ और जो समय की शुरुआत हुई वो 13.8 बिलियन ईयर्स पहले हुई। दोस्तों इसमें जो है टाइम का कॉन्सेप्ट नहीं है, इसमें कह रहा है कि सृष्टि हमेशा से थी, ये फैल जरूर रही है, लेकिन इसका एक जो साइज है वो हमेशा से स्टीडी रही है, इसीलिए इसको कहा गया स्टीडी स्टेट थ्योरी। इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है सबसे पहले कि ये मान इतना नहीं है। दूसरा, इस किसने दिया? हरमन बॉन्डी, थॉमस गोल्ड और सर फ्रेड हॉयले, इन्होंने दिया। नाम याद रखना है, big bang theory George Lemaitre और इसमें हरमन बॉन्डी और थॉमस जो है गोल्ड, ये नाम याद रखना है। तीसरा है दोस्तों पल्सेटिंग यूनिवर्स थ्योरी, दोलन का दोलन जो है ब्रह्मांड का दोलन सिद्धांत। इसमें क्या है दोस्तों, इसमें कहा गया कि आपने देखा कि भाई एक पॉइंट से विस्फोट हुआ और पूरा जो है बन गया ब्रह्मांड, और ब्रह्मांड फैलता जा रहा है, और फैलने के बाद एक वक्त ऐसा आएगा जब क्या होगा, ये फैलना रुक जाएगा और अगेन ये बिग क्रंच होगा और ये जो है पूरा फिर सिमट के एक पॉइंट में आ जाएगा। तो ये क्या हुआ कि देखिए पॉइंट से चला, ब्रह्मांड बना, फिर ब्रह्मांड से पॉइंट बन गया, तो और फिर पॉइंट से कुछ समय बाद क्या होगा, ब्रह्मांड बनेगा। यानी क्या होगा, पल्सेटिंग थ्योरी। दोलन का मतलब क्या होता है कि देखिए यहां से यहां आया और यहां से यहां आया, यहां से यहां आया। तो कहने का मतलब ये कहा गया पल्सेटिंग यूनिवर्स थ्योरी में एक्चुअली क्या है कि बिग बैंग की आगे की कहानी बताई गई है कि दोस्त बिग बैंग के बाद क्या होगा, बिग क्रंच होगा, फिर बिग बैंग होगा। तो I guess एक इसमें याद रखना है एलन संडेज। देखिए वो मैंने आपको एक कॉन्टेक्स्ट देने के लिए और एक बढ़िया अपना चूंकि इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है तो हमने ये तीनों चीज बताई। आपको याद क्या रखना है, किसने दिया big bang theory, George Lemaitre ने दिया, हरमन बॉन्डी और थॉमस गोल्ड ने साम्यावस्था थ्योरी दी, और जो डॉक्टर एलन संडेज हैं इन्होंने पल्सेटिंग यूनिवर्स थ्योरी दिया। I guess यहां तक आपको एकदम अच्छे से क्लियर होगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं फटाफट से।
बिग बैंग थ्योरी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि यह कैसे हुआ। सबसे पहला जो याद रखने वाली बात है, हमने कहा कि भैया मोस्ट एक्सेप्टेड प्रिंसिपल है, ये सबसे ज्यादा मान्य सिद्धांत है और इसका जो प्रतिपादन किया ये बेल्जियन एस्ट्रोनॉमर थे जॉर्ज लेमेंतेयर, इन्होंने किया, ये बिग बैंग थ्योरी दिया। और इसके, इसके अनुसार क्या था कि 13.8 बिलियन ईयर्स अगो, यानी 13.8 अरब साल पहले क्या हुआ कि जो जितना भी ब्रह्मांड में प्रेजेंट मैटर और एनर्जी है वो कभी क्या था, सिंगल पॉइंट पे कंडेंस था, सिंगल पॉइंट पे जो है कंडेंस था, यहाँ पे सब जो है जो है उस पर इकट्ठा था, है ना। और जो ये एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर और डेंस पॉइंट है, इसको कहा गया दोस्तों सिंगुलैरिटी। इसको क्या कहा गया, सिंगुलैरिटी। हिंदी में इसको कहते हैं दोस्तों विलक्षणता। यह एक ऐसी चीज थी, आप अंदाजा कर सकते हो कि इतने छोटे से पॉइंट में पूरे ब्रह्मांड की जो मैटर्स हैं, एनर्जी है, space है, सब निहित था। उस जगह को क्या कहते हैं दोस्तों, उस पॉइंट को कहते हैं सिंगुलैरिटी, इसको कहते हैं विलक्षणता। ये ध्यान रखने वाली बात है। तो इतना हमें ध्यान हो गया होगा। फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि वो जो सिंगुलर, सिंगुलर, सिंगुलैरिटी थी, माफ कीजिएगा, उसमें क्या हुआ, एक बिग बैंग हुआ, महाविस्फोट हुआ। उस महाविस्फोट की वजह से जो डिस-, जिसने उसमें मैटर थे वो डिस्पर्स कर गए और ये जो है पूरा ब्रह्मांड की संरचना हो गई, जिसमें इसमें सब्सटेंसेस थे, कॉस्मिक बॉडीज और galaxies जो आज आप हम देख रहे हैं। हमने क्या कहा कि भाई 100 अरब तो galaxy हैं और 100 अरब galaxy में करीब 100 अरब, ये अरब लिख रहा हूं याद रखना, 100 अरब तारे हैं। तो इतनी चीजें जो बनी एक बिंदु से बनी, उसमें महाविस्फोट से बनी। तो आपको थोड़ा सा ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि ये कैसे हुआ। देखिए कुछ इस तरह से जो है ये विस्फोट हुआ। देखिए दोबारा से, एक पॉइंट था और फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में, फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में जो है <coughs> ये विस्फोट हुआ। आ, माफ कीजिएगा, ये देखिए जो जितने में मैटर्स थे और जितने एनर्जी थे, कहीं एक पॉइंट पे यहाँ पे ये, अ, जो है एकत्रित थे। यहाँ से क्या हुआ कि यहाँ पे जो एनर्जी की जब बात करते हैं और फोर्स की बात करते हैं, देखिए आज जब हम आप बैठे हुए हैं, जहाँ बैठे हैं, फिजिक्स की जितनी भी सारी चीजें चल रही है दोस्तों, वो जो है चार तरह की फोर्सेस से चल रही है। जो आप जिसको कहते हैं फंडामेंटल फोर्सेस, जिसको क्या कहते हैं फंडामेंटल फोर्सेस।
मैं अगर यहाँ लिखूं, इसको कहते हैं फंडामेंटल फोर्सेस। फंडामेंटल फोर्सेस क्या होते हैं मैं उसके डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये इतना जरूरी नहीं है, बस समझने के लिए एक हम समझ लें कि चार तरह के जो फोर्सेस हैं, ग्रेविटी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस हैं, वीक फोर्सेस हैं और स्ट्रांग फोर्सेस हैं। इसके डिटेल में अभी हम नहीं जा रहे हैं क्योंकि ये फिजिक्स का है और बहुत बड़ा टॉपिक है। तो आप ये समझ लीजिए कि दुनिया की जितने भी फिजिक्स के लॉज हैं ये चार तरह के फोर्स से रेगुलेट हो रहे हैं और जितने भी मैटर्स हैं यूनिवर्स में आज वो और सारे फोर्सेस एक पॉइंट पर केंद्रित थे। अब आप कल्पना करिए कि अगर एक पॉइंट पे पूरा यूनिवर्स केंद्रित होगा और वहां पे सारे फोर्सेस जो है वो केंद्रित थे, तो ये कैसे है, ये थोड़ा कल्पना से परे है, इस पे अभी खोज जारी है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो फोर्सेस थे उसमें कुछ उसके संतुलन में जो है फ्लक्चुएशंस हुए। उसके संतुलन में फ्लक्चुएशंस होने की वजह से क्या हुआ, जिसको कहा जाता है क्वांटम फ्लक्चुएशंस। उसके फोर्सेस में जो है फ्लक्चुएशन होने की वजह से क्या हुआ कि एक महाविस्फोट हुआ और तेजी से एक्सपेंशन होने लगा। तेजी से एक्सपेंशन जो हुआ उस ये समझ जाइए कि विद इन सेकेंड में करीब 10 टू द पावर 26 गुना हो गया। With in fraction of seconds में 10, ये जो है 10 टू द पावर 26 गुना हो गया। इसको कहा जाता है दोस्तों इन्फ्लेशन, इसको कहा गया है इन्फ्लेशन। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद पूरा यूनिवर्स में तब तक लाइट नहीं था, एक घना अंधेरा वाला एक समय आया जो कई कई हजार सालों, कई लाख सालों तक अंधेरा रहा, कायम रहा, है ना। तो उस अंधेरे युग को, उस अंधेरे वक्त को कहा जाता है। और जब मैं ये कह रहा हूं तो ये कई दिनों तक नहीं, कई लाख वर्षों तक अंधेरा जो है कायम रहा। उसके बाद फर्स्ट स्टार का फॉर्मेशन हुआ दोस्तों 400 million years ago. First star जो है 400 मिलियन ईयर्स, जब इससे यहां से जब समय आगे बढ़ा 400 मिलियन ईयर्स, समय की शुरुआत यहां से मान लीजिए। और कैसे जो आज यहां पर हमें, इससे अगर हम धीरे धीरे पीछे चले जाएं, समय में पीछे जाएं, समय में पीछे जाएं, समय में पीछे जाएं और 13.8 बिलियन पीछे अगर चले जाएं तो ये एक समय आता है। यहाँ के 400 साल, 400 मिलियन साल बाद क्या हुआ, फर्स्ट स्टार बना दोस्तों। और फर्स्ट स्टार बनने के बाद जो है क्या हुआ कि दुनिया जो इस ब्रह्मांड में पहली बार प्रकाश दिखा और प्रकाश के बाद जो है ये यूनिवर्स धीरे धीरे जो है ये अलग अलग जो गैलेक्सीज हैं, planets हैं, इन सब का जो है जो है निर्माण हुआ दोस्तों। और ये जो है डार्क एनर्जी जो है उसकी वजह से इसका एक्सपेंशन होता है। क्या है जो एक अभी भी जो गैलेक्सीज एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ये क्यों जा रहे हैं, इसमें कोई तो फोर्स होगा, तो जो जिस कोई तो एनर्जी काम कर रही होगी इसके पीछे, तो जो एनर्जी काम कर रही है दोस्तों उसको कहा जाता है डार्क एनर्जी। इसलिए क्योंकि उसके बारे में अभी पुख्ता जानकारी नहीं है, एम्पिरिकल एविडेंस नहीं है कि कौन सा फोर्स है।
एक ये कहा जाता है कि विस्फोट के समय जो फोर्स इसमें लगा वो उसी का एक्सेलरेशन अभी भी काम कर रहा है। तो इसीलिए जिस चीज के बारे में नहीं पता है, जिस एनर्जी के बारे में अभी पूरी तरह से, उसको कहते हैं डार्क एनर्जी, और डार्क एनर्जी की वजह से जो है ये एक्सपेंशन एक्सेलरेट हो रहा है। तो I guess ये पूरा आपको यहाँ से समय की शुरुआत से, इसीलिए मैंने जो शुरू किया था कि मैं समय हूं और मेरा जन्म सृष्टि के शुरुआत के साथ हुआ था, यानी कि सृष्टि के शुरुआत दोस्त मैंने जो कहा यहाँ से सृष्टि का शुरुआत हुआ और यहाँ से जो है टाइम शुरू होता है और टाइम के बढ़ते के साथ इसका एक्सपेंशन होता जा रहा है यूनिवर्स का। और इस तरह से हमारे जो है ये galaxy, ये चांद, ये सितारे, ये पृथ्वी, मंगल, जितनी भी चीजें खूबसूरत चीजें हम देख रहे हैं वह सब देखने को मिला। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे फटाफट से, मुझे लगता है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। दोस्तों कुछ चीजें हमें याद रखनी होगी, ये तो हमने पूरा कहानी समझ लिया, अभी तक तो बहुत मजा आ रहा होगा। अभी मुझे कुछ चीजें बतानी है जो आपको लर्न करनी है, याद रखनी है, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों इंपॉर्टेंट है। galaxy क्या होता है? galaxy होता है group of billions of stars revolving around a centre is called galaxy. जो एक ग्रुप है, जो बिलियंस ऑफ तारों का एक समूह है जो किसी एक केंद्र के चारों ओर घूम रहा है, उसको क्या कहते हैं दोस्त? उसको कहते हैं galaxy, या हिंदी में उसको कहते हैं आकाश गंगा। आकाश गंगा क्या है? असंख्य तारों का एक विशाल पुंज होता है जिसमें एक केंद्रीय बल्ज एवं तीन घूर्णनशील जो है भुजाएं होती हैं। मैं अभी दिखाऊंगा। There are about 100 billion galaxies in universe. ये एक अनुमान के तौर पे ये माना गया है कि यूनिवर्स में जो है करीब 100 बिलियन galaxy है। ध्यान से सुनिएगा, 100 बिलियन गैलेक्सीज हैं, है ना। और एक galaxy में जो है औसतन 100 बिलियन तारे होते हैं। ऐसे भी galaxy है जिसमें 1 लाख तारे हों, ऐसे भी है जिसमें कई बिलियन तारे हों। तो औसतन ये कहा जाता है कि एक galaxy में 100 बिलियन तारे होते हैं। और जो हमारी galaxy है जिसमें हम हमारा घर है, जिसमें हम रहते हैं, ये earth है, वो उसको कहते हैं जी मंदाकिनी, उसका नाम है मंदाकिनी। और एक सवाल बार बार पूछा जाता है कि इसकी आकृ-, आकृति कैसी है, जो मंदाकिनी है, हमारी आकाशगंगा है, उसकी आकृति कैसी है दोस्तों? तो उसकी आकृति है बार्ड स्पाइरल शेप। इसका, इसको कहते हैं सर्पिलाकार है दोस्त। ये क्या है? सर्पिलाकार है। इसको हिंदी में ऐसे लिखते हैं कई बार, दंड सज्जित सर्पिलाकार, थोड़ा कठिन नाम है, याद रखिएगा, दंड सज्जित सर्पिलाकार यानी बार्ड स्पाइरल, बार्ड स्पाइरल है दोस्तों। तो आपको ये दो बातें समझ आई, दो बातें समझ आ गई कि क्या है galaxy किसे कहते हैं। अपना galaxy का नाम मंदाकिनी है और एक galaxy में करीब 100 बिलियन, जो है, you know तारे होते हैं। और जो है इसका आकार कैसा है? इसका आकार है बार्ड स्पाइरल।
जल्दी से आगे बढ़ें और देखें कि भाई बल्ज जो होता है वो आकाशगंगा के केंद्र को कहा जाता है बल्ज। अभी मैं दिखाऊँगा कि बल्ज कौन सा है। और जो मिल्की वे क्या है, ये एक मैसिव बीम ऑफ stars है consisting of a central bulge. मैं अभी मिल्की वे दिखाऊँगा, देख के आपको समझ आ जाएगा। ये तो याद हो गया। अब याद रखिए सबसे इंपॉर्टेंट एंड्रोमीडा। एंड्रोमीडा क्या है? It is the closest galaxy to our Milky Way, located 2.2 million light years from the Milky Way. हमारी जो galaxy है आका मंदाकिनी, मंदाकिनी को मिल्की वे भी कहा जाता है और दुग्ध मेखला भी कहा जाता है। ये भी मैं लिख देता हूं, दुग्ध मेखला भी कहा जाता है। इससे जो है, है ना, इससे जो है क्या है कि जो एंड्रोमेडा है वो 2.2 मिलियन लाइट ईयर्स है मिल्की वे से। देखिए बहुत 2.2 मिलियन लाइट ईयर्स अगो जब आप कल्पना करेंगे और एक्चुअल में इसमें जीरो डाल के देखेंगे कि कितना दूर है, तो आपकी जो है आ, मतलब आप एकदम रोमांचित हो उठेंगे कि भैया क्या है ये, कैसे कितना विशाल है। तो मतलब जो सबसे नजदीक का तारा है, सबसे नजदीक का जो galaxy है मंदाकिनी का, वो कौन सा है? एंड्रोमीडा। आकाशगंगा के सबसे नजदीक का galaxy एंड्रोमीडा है, जो कि 2.2 मिलियन लाइट ईयर्स जो है दूर है दोस्तों। आगे देखिए कि आगे क्या है, ओरियन नेबुला जो है ये क्या है, ब्राइटेस्ट क्लस्टर ऑफ स्टार है हमारे galaxy का। ओरियन नेबुला क्या है, सबसे चमकीला तारों का समूह है ओरियन नेबुला। इसका नाम याद रखेंगे। नेबुला क्या होता है डिटेल में हम आगे बात भी करेंगे, लेकिन जो ओरियन नेबुला है वो क्या है, सबसे चमकता हुआ, सबसे ज्यादा चमकीला you know तारा है। एक गैलेक्टिक ईयर क्या होता है, एक गैलेक्टिक ईयर होता है, अभी हमने बताया कि जो galaxy होता है वो मान लीजिए ऐसा है अगर, तो एक केंद्र के चारों तरफ घूम रहा है, तो यहाँ पे मान लीजिए अगर कोई आ, जो है आ, एक galaxy है, ये अपने चारों तरफ घूमने में जितना टाइम लेगा, एक चक्कर लगाने में जितना वक्त लेगा, उसको कहते हैं गैलेक्टिक ईयर, या कहते हैं दोस्तों कॉस्मिक ईयर, है ना, ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं इसको। The galactic year, also known as a cosmic year, is the duration of time required for the sun to orbit once around the center of the Milky Way. यानी कि मान लीजिए ये क्या है, अपना galaxy है, यहाँ कहीं sun है, तो ये जो sun इस गैलेक्टिक सेंटर जो है, इस गैलेक्टिक सेंटर के चारों ओर जो चक्कर लगाएगा वो लगाएगा जितने वक्त में लगाएगा, उसको कहा जाता है कॉस्मिक ईयर। कॉस्मिक ईयर ये जो है, ये sun जो है गैलेक्टिक ईयर के, गैलेक्टिक सेंटर के चारों ओर कितने वक्त में चक्कर लगाता है, तो दोस्तों 25 करोड़ वर्ष में करता है, 250 मिलियन ईयर्स में करता है, 250 मिलियन ईयर्स में। अगर ये पूछा जाएगा कि sun जो है गैलेक्टिक सेंटर के चारों तरफ एक चक्कर लगाने में कितना वक्त लेता है, तो दोस्तों 25 करोड़ वर्ष लेता है, ये याद रखेंगे गाइस, ठीक है।
नेक्स्ट करेंगे कि नेक्स्ट क्या है, प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये जो है nearest star to the sun है। ये अगर पूछा जाए कि sun भी एक स्टार है, sun एक स्टार है, लेकिन ये पूछा जाएगा कि sun से नियरेस्ट स्टार कौन है, तो अपन कहेंगे जो है प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है, प्रॉक्सिमा सेंटोरी क्या है, ये है दोस्तों सूरज का सबसे नजदीक का तारा। आपको पता है कि जो गैलीलियो है, इन्होंने सबसे पहले दूरबीन से जो है आकाश का जो है 1609 में सबसे पहले जो है अंतरिक्ष का जो अध्ययन है वो दूरबीन की मदद से किसने किया दोस्तों, गैलीलियो ने किया 1609 में। ये आपको एकदम गाइस याद रखना है कि गैलीलियो ने पहली बार जो है दूरबीन से अध्ययन किया। एक टर्म और हमें देख लेना है कि गोल्डीलॉक्स रीजन क्या है। गोल्डीलॉक्स रीजन, गोल्डीलॉक रीजन क्या होता है कि sun से उतनी दूरी जहां पे हैबिटेबल एनवायरनमेंट हो सके, टेम्परेचर उतना हो कि वहां पे लाइफ की पॉसिबिलिटीज हो सके, उस रीजन को कहते हैं जी गोल्डीलॉक्स रीजन। एक बार ठीक से इसको देख लें कि Goldilocks region is the fixed distance from the star of a solar system. Star of a solar system का क्या मतलब हुआ, जैसे अपने solar system का स्टार कौन सा है, तो भाई sun है, और उस sun से जो दूरी होगी, उस sun से जो दूरी होगी उतनी दूरी जहां पे टेम्परेचर जो हो वो क्या हो, सूटेबल फॉर लाइफ हो, जहां पे लाइफ एग्जिस्ट करने की संभावना हो, तो ऐसे रीजन को क्या कहते हैं दोस्त, गोल्डीलॉक्स रीजन या गोल्डीलॉक जोन। मुझे लगता है कि यहां तक आप लोगों को एकदम बढ़िया समझ आ गया होगा। अब फटाफट से चलेंगे आगे। आप इस तरह से देखिए, ये, ये जो है, ये जो है देखिए ये galaxy है अपना, ये है बल्ज, ये क्या है, ये बल्ज है, और इसके चारों तरफ ये चक्कर लगा रहा है। मान लीजिए यहाँ पे का ही हमारा sun है और ये sun इसके साथ, माफ कीजिएगा, ये इसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है और एक चक्कर लगाने में जितना वर्ष लगेगा, यानी ये बल्ज जो है, ये, ये गैलेक्टिक जो सेंटर है, इसके चारों तरफ लगाने में 25 करोड़ वर्ष लगते हैं, 25 करोड़ वर्ष लगते हैं, याद रखेंगे। तो आपको ये समझ आ गया कि galaxy कैसे अपने सेंटर के चारों तरफ जो है ये कैसे रोटेट कर रही है, ये आप देख रहे हैं। तो जो पृथ्वी है वो तो चारों ओर चक्कर लगा रही है सूरज के, लेकिन सूर्य भी जो है पूरा सौर परिवार के साथ चक्कर लगा रहा है, क्योंकि पूरा galaxy ही गैलेक्टिक सेंटर के इर्द गिर्द घूम रहा है। तो आगे आते हैं, आकाश गंगा के समूह को क्या कहते हैं। देखिए जब बहुत सारे गैलेक्सीज होते हैं, बहुत सारे अगर मान लीजिए गैलेक्सीज हैं, बहुत सारे गैलेक्सीज के समूह को जो है लोकल ग्रुप कहते हैं। और लोकल ग्रुप जब आगे होता बढ़ता है, कई सारे लोकल ग्रुप मिला के क्लस्टर बनता है, और कई सारे क्लस्टर को मिला के क्या बनता है, सुपर क्लस्टर। तो आकाश गंगा के समूह को सुपर क्लस्टर कहा जाता है, यानी गैलेक्सीज का जो, जो, जो ग्रुप है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं सुपर क्लस्टर।
अभी तक जो भी नोन हुआ है उसमें से सबसे बड़ा जो सुपर क्लस्टर है गाइस वो है सरस्वती सुपर क्लस्टर। गाइस ये आपको याद रखना है कि सरस्वती सुपर क्लस्टर अभी तक का खोजा गया सबसे बड़ा क्लस्टर है, सबसे बड़ा क्लस्टर है। जो मिल्की वे है ये जो है लोकल ग्रुप galaxy का पार्ट है। जो अपना अपना आकाशगंगा है वो क्या है लोकल, जो अपना आ, वैसे हमने बताया कि कई galaxy मिलकर क्या बनाते हैं, लोकल ग्रुप बनाते हैं। तो जो अपना galaxy है वो लोकल ग्रुप का हिस्सा है जिसमें 54 गैलेक्सीज है और ये आगे चल के जो है वर्गो क्लस्टर है, वर्गो क्लस्टर का हिस्सा है। अगर पूछा जाएगा कि जो अपना मंदाकिनी है यानी हमारा जो आकाशगंगा है वो किसका हिस्सा है, वो है वर्गो क्लस्टर का। और ये जो वर्गो क्लस्टर पूछता है वो लेनियाकी, लेनियाकिया सुपर क्लस्टर का हिस्सा है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही कुछ दिन पहले इसकी खोज हुई है, I guess 2014 में इसकी खोज हुई है, है ना। और ये जो है लेनियाकिया जो है सुपर क्लस्टर का हिस्सा है मंदाकिनी, ये एकदम याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही जो है उम्दा इंफॉर्मेशन है कि जो अपना मिल्की वे है वो किसका हिस्सा है, लोकल ग्रुप का। लोकल ग्रुप किसका हिस्सा है, वर्गो क्लस्टर का। और वर्गो क्लस्टर किसका हिस्सा है, तो ये है दोस्तों लेनियाकिया सुपर क्लस्टर का। दो नाम में कंफ्यूज नहीं होना है। सरस्वती क्लस्टर के सुपर क्लस्टर के बारे में हमने क्या बताया, सरस्वती सुपर क्लस्टर के बारे में हमने ये बताया कि वो अब तक का खोजा गया सबसे बड़ा सुपर क्लस्टर है, है ना। नाम सरस्वती है तो कंफ्यूज मत हो जाना कि हाँ जी इंडिया और हम ऐसे करके, है ना, क्योंकि इंडियन साइंटिस्ट ने खोजा तो उसका नाम इस तरह से है। और ये जो लेनियाकिया सुपर क्लस्टर है उसका हिस्सा जो है हमारा मंदाकिनी है। बढ़िया, अब आते हैं जी आगे। आप इस तरह से एक बार देख लीजिए, थोड़ा आपको बढ़िया आइडिया हो जाए, इसके लिए मैंने ये बताया है। देखिए ये जो है ये पूरा galaxy किस तरह का अलग-अलग बना हुआ है, ये देखिए अलग-अलग जो ये समूह बने हुए हैं, ये जो है वर्गो, ये वर्गो क्लस्टर है। और ये वर्गो क्लस्टर जो है ये आपका बनता है, ये देखिए लेनियाकिया सुपर क्लस्टर, ये जो है पूरा लेनियाकिया सुपर क्लस्टर है जिसमें वर्गो है। दोस्तों अगला जो है हम देखेंगे life cycle of a star. Life cycle of star की जो जिस तरह से मनुष्य का जन्म होता है और आगे मनुष्य बढ़ता है, बड़ा होता है, जवान होता है, बूढ़ा होता है और फिर मर जाता है। इसी तरह से तारे जो होते हैं, तारे का भी जन्म होता है, उसकी भी एक उम्र होती है और एक दिन तारा भी मर जाता है। बहुत ही है ना, बहुत इंटरेस्टिंग। अभी आप इसको देखेंगे कि कैसे जो है एक तारा का जन्म कैसे होता है और उस तारे का जो है जन्म होने के बाद क्या-क्या फेज से गुजरने के बाद कैसे उसकी मृत्यु हो जाती है। तो फटाफट से हम इसको देखेंगे। दोस्त जो ये इवोल्यूशन का जो स्टेज है ना, इवोल्यूशन का स्टेज, इसको हम इस तरह से बांट सकते हैं कि ये छह स्टेज है, ठीक है। ये क्या है, नेबुला है, पहला स्टेज है नेबुला, दूसरा स्टेज है प्रोटोस्टार, तीसरा है main sequence star, red giant जिसको रक्त दानव भी कहते हैं दोस्तों, रक्त दानव भी कहते हैं, और अगला होता है सुपरनोवा, विस्फोट का नाम आपने सुना होगा, सुपरनोवा। और सुपरनोवा के बाद जो है तारा कितना द्रव्यमान का है, कितना बड़ा है, कितना मास है उसका, उस पर आधारित जो है ये व्हाइट ड्वार्फ, न्यूट्रॉन स्टार और ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाता है। तो सुपरनोवा तक जो है, ये जो रेड जायंट फ़ेज़ तक जो है वो तो सभी तारों की गति एक ही होती है। गति का मतलब दशा, कि वो एक ही फ़ेज़ से गुजरते हैं, एक ही तरीके से उसका निर्माण और उसका जो है you know evolution होता है। लेकिन रेड जायंट फ़ेज़ के बाद उसके साथ क्या होगा ये डिपेंड करता है उसके मास पर, उसके द्रव्यमान पर, है ना। तो जल्दी से हम आगे देखते हैं कि ये क्या होता है, नेबुला क्या होता है, प्रोटोस्टार क्या होता है, मेन सीक्वेंस फ़ेज़ क्या होता है, है ना, आ, ये रेड जायंट फ़ेज़ क्या होता है, सुपरनोवा क्या होता है, फिर कौन है जो व्हाइट ड्वार्फ बनता है, कौन है जो ब्लैक ड्वार्फ बनता है, कौन है जो ब्लैक होल बनता है, कौन है न्यूट्रॉन स्टार बनता है, ये देखेंगे हम। देखिए नेबुला क्या होता है। नेबुला जो है ये क्लाउड ऑफ़ डस्ट है, हाइड्रोजन, हीलियम और अलग जो आयोनाइज्ड गैसेस हैं उसका क्लाउड है। यानी मुख्यतः आप जानते हैं कि जो पूरे ब्रह्मांड है उसमें सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला जो गैस है वो क्या है, हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन, हीलियम और जो आयोनाइज्ड गैसेस हैं उसके बादल को कहते हैं नेबुला। इसको निहारिका भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, निहारिका, है ना। तो ये समझ आ गया कि निहारिका क्या होता है। निहारिका होता है गैसेस के बादल को कहते हैं। कौन से गैसेस? कई सारे आयोनाइज्ड गैसेस और हाइड्रोजन और हीलियम, ठीक है। It is also called birth place of star. ये याद रखें कि नेबुला को बर्थ प्लेस ऑफ स्टार कहते हैं। तो बर्थ प्लेस ऑफ स्टार कहते हैं नेबुला को, और ये याद रखना होगा। और जो पहले ही बताया हमने कि जो ओरियन नेबुला है ये क्या है, ब्राइटेस्ट नेबुला है स्काई में। और जो स्टार की लाइफ साइकिल होती है दोस्तों वो किस पे डिपेंड करती है, वो करती है मास पे डिपेंड। जो तारा जितना बड़ा होगा उसकी उसका जो जीवन काल होगा उतना छोटा होगा। यानी जिसका जितना जो है मास बड़ा होगा क्या होगा, वो उतना छोटा होगा। तो कहते हैं कि the larger its mass the shorter its life cycle. तो I guess आपको नेबुला का कॉन्सेप्ट समझ आ गया कि नेबुला क्या होता है। नेबुला को याद रखना है कि बर्थ प्लेस ऑफ स्टार कहते हैं। गाइस आगे बढ़ेंगे कि नेबुला जो है वो क्या होता है कि जो इसमें हाइड्रोजन गैस होते हैं वो क्या होता है, ये उसमें ग्रेविटी के कारण क्या होता है, ग्रेविटी के कारण जो नेबुला में पाए जाने वाले गैस जो है वो सेंटर की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, सेंटर की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं और ये घूमना शुरू कर देते हैं बहुत तेज गति से। इसकी वजह से क्या होता है, वो हीट उसमें उत्पन्न हो जाती है और हीट उत्पन्न होने की वजह से क्या होता है, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है कि जो बाहर की तरफ हाइड्रोजन था वो खिंच के क्या आ गया, कुछ यहाँ पे आ गया, बीच में आ गया, है ना। और जो इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है इसको कहते हैं प्रोटोस्टार।
प्रोटो स्टार देखिए नाम से ही आपको पता लग रहा होगा कि जो प्रोटो स्टार क्या होता है कि कोई बनने से पहले की जो प्रक्रिया, जैसे प्रोटोटाइप बनाते हैं, कोई चीज फाइनल बनता है उससे पहले प्रोटोटाइप, तो उसी तरह जो स्टार बनता है उसका पहला जो है वो स्टेज होता है दोस्तों प्रोटो स्टार। और प्रोटो स्टार क्या है, इसमें हाइड्रोजन बीच में आ जाते हैं, स्पिनिंग की वजह से टेम्परेचर होता है, बढ़ता है और ये गर्म होने लगता है और थोड़ा थोड़ा ग्लो करना शुरू कर देता है, इसको बोलते हैं प्रोटो स्टार। ये जो है अगर मान लीजिए कोई sun के साइज का और या उससे छोटा स्टार है तो ये करीब पांच लाख साल तक प्रोटो स्टार के फेज में रहता है दोस्तों, यानी ये जो पांच लाख साल तक है वो बच्चा रहता है, है ना। तो ये हो गया प्रोटो स्टार। आप अच्छे से समझ गए होंगे कि क्या होता है, हाइड्रोजन गैस नेबुला के सेंटर में खिंच जाता है और उसकी वजह से वो घूमता रहता है और टेम्परेचर बढ़ने की वजह से थोड़ा बहुत ग्लो करने लग जाता है और इस स्टेज को क्या कहते हैं, प्रोटो स्टार। और प्रोटो स्टार जो होता है वो इसका एक तरह से आप कह सकते हैं ये बचपन है, पहली अवस्था है। उसके बाद धीरे धीरे क्या होता है, वो घूमता रहता है और चूंकि जो है हीलियम, जो हाइड्रोजन जो है वो बर्न होके क्या है हीलियम में बदलता रहता है और टेम्परेचर बढ़ के जब ये डेढ़ करोड़ डिग्री तक पहुंच जाता है दोस्तों तो क्या होता है, आ, ये जो है ग्लो करना शुरू कर देता है फुल इंटेंसिटी के साथ। और जब ग्लो करने शुरू कर देता है तो क्या होता है, ये थोड़ा सा सिकुड़ता है और फिर स्टेबल हो जाता है, थोड़ा सा सिकुड़ के स्टेबल हो जाता है। ये जो इसका है इसको कहते हैं मेन सीक्वेंस फेज, इसको मुख्य अनुक्रम भी कहते हैं। मतलब ये जो है ये आप एक तरह से कह सकते हैं ये जो है ये तारों के जवानी के दिन है, तारे अब जवान हो चुके हैं, ये पूरी इंटेंसिटी से ग्लो कर रहे हैं। इस समय क्या होता है कि भाई टेम्परेचर बढ़ने के कारण क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है वो होने लगता है इसके कोर में और उसकी वजह से क्या है ये ग्लो करना शुरू करता है और थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट होके उसके बाद ये स्टेबल हो जाता है। ठीक है, इसको अब क्या कहेंगे, मेन सीक्वेंस स्टार कहेंगे। और इस उम्र में जो है ये मिलियंस बिलियंस ईयर तक रहते हैं। ठीक है, जैसे इसके हमने प्रोटो स्टार में बताया था कि करीब पांच, पांच लाख साल तक रहते हैं, तो इसी वो sun के साइज पे डिपेंड करता है अगेन। तो लेकिन इसमें क्या है कि भाई ये जो है क्या है कि मिलियंस बिलियंस ईयर तक मेन सीक्वेंस फेज में स्टार रहते हैं। अभी जो अपना sun है, अपना सूरज है, वो अगर पूछा जाएगा कि sun जो है वह भी एक तारा है, तो बताओ कि sun कौन से स्टेज में है, तो sun है जी मेन सीक्वेंस फेज में। sun क्या है, मेन सीक्वेंस फेज में है। और अभी जो अपने आसमान में, अपने ब्रह्मांड में अभी जो तारे हैं उसमें से 90% जो तारे हैं वो इसी उम्र में हैं। यानी आप कह सकते हैं, जैसे आप कहते हैं ना कि भारत जो है युवाओं का देश है, क्योंकि भारत में जो है युवा वर्ग बहुत ज्यादा है, तो यूनिवर्स जो है अभी अपना युवा है। क्यों? क्योंकि इसमें ज्यादातर तारे जो है दोस्तों क्या है, वो मेन सीक्वेंस फेज में है। तो करीब 90% ऑफ द स्टार जो है यूनिवर्स के वो क्या है, that is in main sequence phase.
इसके बाद हम आएंगे रेड जाइंट फेज। इसके बाद जो रेड जाइंट फेज क्या होता है, इसको रक्त दानव अवस्था कहते हैं, रक्त दानव अवस्था, क्योंकि ये बहुत बड़ा है और इसका आकार लाल हो जाता है। अब ध्यान से देखेंगे कि इसका आकार लाल क्यों हो जाता है और यह रक्त दानव फेज या रेड जाइंट फेज इसको क्यों कहते हैं। क्या होता है कि जैसे मेन सीक्वेंस में ग्लो करना शुरू करता है, आपको पता है कि हाइड्रोजन यहाँ पे क्या हो रहा है, हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट हो रहा है, न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है और जो है एनर्जी और हीट जो है इमेंसली जो है प्रोड्यूस हो रहा है। ये होते होते एक टाइम क्या होता है कि हाइड्रोजन कम होने लगता है। हाइड्रोजन कम होने की वजह से क्या होता है, इसका जो ग्लो है वो कम हो जाता है, है ना, और ये लाल दिखने लगता है। और चूंकि इतना जाइंट है इसलिए इसको रक्त दानव या इसको कहते हैं रेड जाइंट फेज। ठीक है, तो एक बार जल्दी से क्या देखें कि जो मेन सीक्वेंस स्टार क्या है, कोर जो है कन्वर्ट होता है हीलियम में न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण, और हाइड्रोजन सप्लाई जो है कोर में खत्म होने लगता है, और स्टार में जितनी हीट उत्पन्न करने की क्षमता होती है वो घट जाती है। दोस्तों मैं एक चीज आपको उदाहरण से बताता हूं, शायद आप अच्छे तरह के समझ, समझ जाएंगे। जैसे हम गैस जलाते हैं, गैस जलाते हैं, अगर आज हमने गैस भराया हो और आज उसको जलाओ, उससे नीली रोशनी निकलेगी, है ना। जब एकदम बहुत ज्यादा रोशनी होती है तो नीली होती है, लेकिन जब गैस खत्म होने लग जाता है तब दोस्तों आप देखें तो उसका कलर कैसा हो जाता है, वो कुछ इस तरह का हो जाता है। आप अगर रिलेट कर सकते हैं, ये लाल हो जाता है हल्का हल्का सा। तो कहने का मतलब क्या है कि जिसका जब फ्यूल खत्म हो जाता है, हाइड्रोजन खत्म हो जाता है, तो ये इस तरह का दिखने लग जाता है। अब ये कह सकते हैं कि तारा जो है बूढ़ा हो चुका है और वो खाट पर लेट गया है, अब वह इसकी मृतप्राय अवस्था है, मरने वाली अवस्था है दोस्तों, डाइंग फेज है ये उसका। ठीक है, तो जो इससे क्या होता है कि जो हाइड्रोजन वाला फैन है वो जरा बाहर तो हाइड्रोजन है अभी भी कोर में खत्म हो गया है, तो वो एक्सपेंड करना शुरू करता है और ये क्या है, ठंडा होके लाल हो जाता है। इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं जी red giant phase. Red giant phase होने के बाद क्या होता है दोस्त, रेड जाइंट फेज होने के बाद होता है अलग अलग गति, क्या तारा है, कितना बड़ा तारा है उस पर। अगर छोटा तारा है तो उसको कहते हैं नोवा। छोटा का मतलब क्या होता है और बड़ा का मतलब किस स्केल पे होता है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि किस तारा को आप कह सकते हैं कि छोटा है, मध्यम आकार का है या बड़ा है, वो भी मैं बताऊंगा। दोस्त क्या है कि चाहे देखो या लो मास स्टार हो या हाई मास स्टार, ये क्या होता है, उनका जो इवोल्यूशन होता है मेन सीक्वेंस फेज तक वो सब एक जैसे हो, चाहे छोटा तारा हो बड़ा तारा हो, जो उसके जवानी के देने मेन सीक्वेंस फेज वहां तक तो वो क्या होगा, वो सेम प्रोसेस से आएगा। लेकिन उसके बाद जो है इनकी जो लाइफ का जो साइकिल है, जो लाइफ है, वो किस डायरेक्शन में जाएगा ये डिपेंड करता है उनके मास पे। जो मैसिव स्टार होते हैं, जो बड़े स्टार होते हैं, उनमें सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है। मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन क्या होता है और वो क्यों होता है, सब डिटेल में बात करेंगे। सुपरनोवा जो है वो कॉज्ड होता है, इसको कहा जाता है dying of a massive star. अगर कोई बड़ा तारा है और वो मर रहा है तो उस विस्फोट को कहते हैं सुपरनोवा। आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं कि एक जो है ये विलक्षण जो है विस्फोट होता है और इस तरह का विस्फोट होता है, इसको कहते हैं सुपरनोवा विस्फोट। यानी सुपरनोवा क्या है भाई, डाइंग ऑफ ए स्टार। जो स्टार मर, मर रहा होता है तो उसको कहते हैं सुपरनोवा। अगर वो बहुत बड़ा है तारा तो वो सुपरनोवा विस्फोट कहलाएगा। चलो दोस्तों, अगला हम देखेंगे कि कारण क्या है दोस्तों, सुपरनोवा होता क्यों है। देखो यहाँ पे क्या है कि एक, एक कोई स्टार है, इसको होल्ड करके क्या रखता है, एक स्टार जो है वो होल्ड करके क्या, क्या ऐसी चीज है जो होल्ड कर, देखो दो तरह के इसमें फोर्सेस काम कर रहे होते हैं, दो तरह के जो इसमें जो, अ, फोर्सेस है, ग्रेविटी, ग्रेविटी चाहता है कि इसको इतना छोटा करें, जो, जो टाइटेस्ट बॉल पॉसिबल है उसमें हम इसको कॉन्ट्रैक्ट करें, इतना छोटा उसको हम कर दें। ये जो है इसका, ये जो ग्रेविटी है, ये ग्रेविटी का क्या लक्ष्य रहता है कि इसको इस तरफ दबाएँ और छोटा करें और छोटा से छोटा बना दें, ठीक है। लेकिन इसके कोर में क्या होता है कि कोर में जो है आपको पता ही है कि न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा होता है, उससे हीट और एनर्जी जनरेट हो रही होती है। तो क्या होता है कि ये फैलना चाह रहा होता है, ये फैलना चाह रहा होता है। तो इससे क्या होता है कि एक टाइम में जब ये होता है कि भाई कोर में क्या है, फ्यूल बर्निंग जो है वो चलता रहता है और एक बार ये खत्म हो जाता है। अब एक बात बताओ, कोई ये गोला है, उसमें अंदर से भी फोर्स लग रहा है, बाहर से, और बाहर से भी फोर्स लग रहा है, अंदर से बाहर की तरफ फोर्स लग रहा है, देखिए इस तरह से, और बाहर से अंदर से की तरफ ग्रेविटी लग रहा है, तो क्या होगा, और यहाँ का फ्यूल खत्म हो गया तो क्या होगा, star will collapse, star collapse हो जाता है और इसी घटना को कहा जाता है दोस्तों सुपरनोवा। I guess अच्छे तरह से समझ गए होंगे आप कि सुपरनोवा क्या है। स्टार क्या है, ये बैलेंस होता है बिटवीन टू अपोजिट फोर्सेस। कौन कौन से, stars gravity tries to squeeze the star into the smallest tightest ball possible. को एक बॉल बनाने की कोशिश कर रहा होता है, और जो न्यूक्लियर फ्यूल होता है यहाँ पे जो जल रहा होगा, कोर में जो जल रहा होगा, वो क्या कहेगा, ये स्ट्रॉन्ग आउटवर्ड प्रेशर जो है वो क्रिएट करेगा। और क्या हुआ कि भाई ये दोनों एक दूसरे को रेसिस्ट कर रहे होते हैं कि भाई ये इसको स्क्वीज नहीं होने देगा और ये स्क्वीज करने की कोशिश करेगा। लेकिन क्या हुआ कि भाई यहाँ का गेर, यहाँ का क्या होगा, अब देखें दो लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे होते हैं और एक लोग अचानक से पीछे हट जाए तो क्या होगा, वो कोलैप्स कर जाएगा ना। तो ये तारा क्या हो गया कि भैया ऐसे धक्का दे रहे थे और ये जैसे ही यहाँ पे खत्म हो गया, ये हो गया कोलैप्स और ये बन गया, ये जो है सुपरनोवा हो गया। और जो है इस विस्फोट को क्या कहते हैं दोस्तों, इसको कहते हैं सुपरनोवा। देखिए कुछ इस तरह का विस्फोट होता है सुपरनोवा, कुछ इस तरह का विस्फोट होता है। देखिए कैसे वो बर्न हो रहा है, बर्न हो रहा है और अचानक से विस्फोट हुआ, और ये जो है इस एक्सप्लोजन को कहते हैं सुपरनोवा विस्फोट।
अब देखते हैं कि दोस्तों हमने सुना होगा कि ब्लैक होल क्या होता है। ये जो विस्फोट होने के बाद जो है ये किस गति को प्राप्त, जैसे इंसान मरने के बाद हम लोग कहते हैं ना कि कोई स्वर्ग चला गया, कोई नर्क चला गया, तो हम देखें कि तारा जब मर गया तो इसका क्या हुआ दोस्तों, इसका जो है कौन व्हाइट ड्वार्फ में बना, इसको श्वेत वामन कहते हैं, इसको कहते हैं दोस्तों श्वेत वामन, श्वेत वामन। और इसको न्यूट्रॉन स्टार को न्यूट्रॉन तारे ही कहते हैं दोस्तों। और इसको कहते हैं ब्लैक होल को हिंदी में कहते हैं कृष्ण विवर, कृष्ण विवर, विवर का मतलब होता है दोस्तों छिद्र, छेद। तो ये जो ब्लैक होल है और ये कौन कौन तारे क्या बनते हैं, एक चीज ध्यान से देखिए। जब विस्फोट, हमने क्या कहा था कि चाहे कोई भी तारा हो उसका जो जीवन काल है और उसका जो है वो किस पे डिपेंड करता है, उसके मास पे डिपेंड करता है। अब एक चीज हम अच्छे से ध्यान से सुनेंगे, अगर नोवा एक्सप्लोजन के बाद जो स्टेलर मास है, जो बचा हुआ अवशेष है उसका विस्फोट के बाद जो मास है वो अगर सूर्य सोलर मास के 1.44 के सीमा से अगर कम रहेगा, मान लीजिए जो sun का द्रव्यमान है, sun के मास से 1.44 को हम एक सीमा माने और उस सीमा से अगर स्टार का मास कम है तो वो क्या बन जाएगा दोस्त, वो बन जाएगा गाइस व्हाइट ड्वार्फ। ये क्या बनेगा, श्वेत वामन। तो इस जैसे स्टार खत्म होगा वो क्या बन जाएगा, व्हाइट ड्वार्फ बन जाएगा। मैं भी दिखाऊंगा कि व्हाइट ड्वार्फ कैसा होता है। और व्हाइट ड्वार्फ बनने के बाद क्या होगा, वो कूल डाउन होगा और कूल डाउन बन के वो क्या हो जाएगा, ब्लैक ड्वार्फ बन जाएगा। यानी जो श्वेत वामन था वह कृष्ण वामन बन जाएगा। फिर से मैं एक बार दोहरा रहा हूं, मैंने क्या कहा कि अगर नोवा विस्फोट के बाद सितारे जो हैं, तारे जो हैं, उनका जो बचा हुआ द्रव्यमान है वह sun के द्रव्यमान के एक दशमलव चार चार के सीमा से कम होगा तो वह श्वेत वामन में बनेगा, व्हाइट ड्वार्फ में बनेगा। और व्हाइट ड्वार्फ कूल डाउन होके क्या बन जाएगा, ब्लैक ड्वार्फ बन जाएगा। दूसरा क्या है कि अगर मान लीजिए कि यह कोई sun है जो sun के द्रव्यमान के 1.44 गुना से लेके 3 टाइम्स तक है, अगर 3 टाइम्स तक है दोस्तों तो ये क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा न्यूट्रॉन स्टार। क्या कहा कि if the remnant of the explosion is 1.44 to 3 times of solar mass it will become neutron star. आपको क्लियर हो गया कि ब्लैक ड्वार्फ क्या होता है और न्यूट्रॉन स्टार क्या होता है। अगर मान लीजिए कोई तारा है जिसका एक्सप्लोजन के बाद मैसिव तारा है, वो तीन सोलर जो, अ, मास है उसके तीन गुना के तीन गुना से वो ज्यादा है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं जी।
वो वो किस चीज में बनेगा? वो बनेगा ब्लैक होल। वो क्या होगा, अगर कोई आ, आ, तारा है, उसकी जो, उसका जो साइज है वो sun के द्रव्यमान से तीन गुना है, तीन गुना से ज्यादा है, तो जब उसका विस्फोट होगा तब वो क्या बन जाएगा, जो है ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाएगा। ब्लैक होल क्या होता है? ब्लैक होल जो है उसके मरने के, जब तारा, तारा जो है मृत हो जाता है एक्सप्लोजन होने के बाद क्या होता है कि जो ब्लैक होल क्रिएट होता है उसमें जितनी मैटर और एनर्जी है उसको वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है और वो एक ऐसा क्षेत्र वहां पे क्रिएट हो जाता है जहां पे इवन लाइट कैनॉट क्रॉस, है ना, लाइट भी पास नहीं कर पाता है, इसीलिए उसको कहते हैं ब्लैक होल, उसको कहते हैं कृष्ण विवर। ठीक है, तो I guess आपको अच्छे से ये समझ आ गया होगा कि तारे के मरने के बाद उसकी तीन गति होती है, या तो वो बनेगा व्हाइट ड्वार्फ, या वो बनेगा न्यूट्रॉन स्टार, या फिर बनेगा वो ब्लैक होल। और तीनों कैसे बनेगा ये समझ। ये जो सीमा है दोस्त 1.44 sun इन sun के मास का 1.44, इसको बोलते हैं चंद्रशेखर लिमिट, इसको बोलते हैं चंद्रशेखर लिमिट, है ना। इसको जो है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर जो थे उन्होंने चूंकि इस लिमिट का जो है डिस्कवरी करी, उन्होंने ये, ये हमें बताया दुनिया को कि ये जो लिमिट है इस पे डिपेंड करता है कि तारे क्या बनेंगे, वो व्हाइट ड्वार्फ बनेंगे, न्यूट्रॉन बनेंगे या ब्लैक होल बनेंगे दोस्तों। तो आ, और एक अंतिम बात मैं आपको बता दूं कि जो रोटेटिंग न्यूट्रॉन स्टार होते हैं दोस्त, उसको कहते हैं पल्सर। जो रोटेटिंग न्यूट्रॉन स्टार होते हैं उसको कहते हैं पल्सर। तो I guess आपको आ, ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा। आपने देखा कि किस तरह से जो है यूनिवर्स बना, कैसे कैसे गैलेक्सीज बने, किसको क्या कहते हैं, और कई सारे महत्वपूर्ण सवाल इसमें डिस्कस हुए। और आ, जो है तारे के मृत्यु के बाद क्या होता है, जो पूरा लाइफ साइकिल है तारे का, वो आपने पढ़ा। आ, मेरा विश्वास है कि आपको ये बहुत अच्छा लगा होगा। और प्लीज़ आप कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा, क्या समझ आया, क्या आपको बहुत कुछ सीखने को मिला। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।